Welcome, good morning all dear student. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. बच्चों, आपका क्लास आज कौन सा शुरू कर रहे हैं? तो इंग्लिश का क्लास शुरू कर रहे हैं, जो कि आपका एग्जाम होने जा रहा है। तो उसी आपका नेक्स्ट क्लास की एग्जाम इंग्लिश सब्जेक्ट से लेकर हम आए हुए हैं और देखेंगे कि इंग्लिश में किस किस टॉपिक से किस किस तरह से क्वेश्चन को पूछा जाएगा। तो पहले उसका अध्ययन भी कर लेते हैं। हो सकता है बच्चों आपसे ऐसे लिखने के लिए आवे, लेख लिखने के लिए आवे, निबंध जिसको कहते हैं, तो इंग्लिश में ऐसे क्वेश्चन को देखा जा सकता है। तो सोचे कि आपसे थोड़ा शेयर करें कि लेख किस तरह लिखा जाता है और कौन-कौन सा टॉपिक लेख में इम्पोर्टेंट होता है कि किस पर लिखा जाए। तो ये अधिक इम्पोर्टेंट है। तो आपको हम गैस करके बता रहे हैं कि माय हॉबी, तो माय हॉबी को आप देख रहे हैं, आपके सामने में ये दिखाई दे रहा है। video को रोककर आप इसे पढ़कर अच्छी तरह समझें और इसका लाभ उठावें और थोड़ा-थोड़ा सा आप लिखेंगे। इसमें से अगर आप दस पैराग्राफ भी लिखेंगे, दस लाइन भी लिखेंगे तो आपका चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आपका देख रहे हैं every man has got some hobby, ये एक वाक्य हो गया। इसी तरह यदि दस वाक्य भी आप लिख लेते हैं तो आपके लिए काफ़ी सुविधा होगा। यहाँ से यहाँ तक जो दिखाई दे रहा है पैसेज, तो इतना आपको लिखने सर नहीं लिखना है। अगर आप लिख लेते हैं तो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। छोटा छोटा सा सेंटेंस है, देखकर आप कम से कम दस वाक्य लिखने का प्रयास करेंगे तो आपको नंबर मिल जाएगा। video को रोकें, कॉपी में राइट डाउन करें और अच्छी तरह से इसका अभ्यास करें। ये माय हॉबी काफ़ी ही महत्वपूर्ण टॉपिक है लेख लिखने के लिए, तो इस बिंदु पर आप लेख अवश्य लिखें। आइए देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट है। बच्चों, एक आपसे निबंध लिखने के लिए यहाँ टॉपिक ये भी दे सकता है कि माय स्कूल, आप अपने स्कूल के बारे में लिखिए कि आप अपना स्कूल कैसा है, उसके बारे में जब आप देखेंगे तो इसी आधार पर लिखेंगे कि अपने स्कूल पर लेख लिख रहे हैं। I read in D A V higher secondary school, तो यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे स्कूल का। It is a government aided school. देखिए ये छोटी छोटी सी वाक्य है, इसी तरह आप जोड़ जोड़ कर इसे पढ़कर आप थोड़ा सा अपना प्रैक्टिस बनाइए और कम से कम दस पंद्रह वाक्य को लिखें तो आपको अच्छी तरह से ये आपका अच्छा अंक प्राप्त कर देगा। तो ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, माई स्कूल, इसे अच्छी तरह से प्रैक्टिस करें। उसके बाद देख रहे हैं बच्चों पॉल्यूशन, जो कि प्रदूषण, पूरा का वातावरण वायुमंडल खराब हो रहा है, तो पॉल्यूशन पर भी आपको निबंध लिखने के लिए कह सकता है। तो इसे भी आप video को रोककर आप अपना कॉपी में उतार लें और अच्छी तरह से पढ़ें, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। बच्चों देख रहे हैं ये आपका माय बेस्ट फ्रेंड है, तो अपने बेस्ट फ्रेंड के बारे में निबंध लिखना है। ये इंग्लिश की तैयारी आप कर रहे हैं तो माय बेस्ट फ्रेंड के बारे में भी आप लिख सकते हैं। दस वाक्य, पंद्रह वाक्य, जितना भी चाहे इसमें देखकर अच्छी तरह से अपना प्रैक्टिस जारी रखिए, ये भी महत्वपूर्ण है।
बच्चों एक नज़र से डिसिप्लिन के बारे में भी देख लीजिए। डिसिप्लिन पर भी आपका निबंध लिखने के लिए आ सकता है, तो अच्छी तरह से इसे प्रैक्टिस कर लें कि discipline is necessary in every walk of life. Discipline अनुशासन जो होता है, डिसिप्लिन को हिंदी में अनुशासन कहते हैं। ये हमारे लिए, हमारे जीवन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसे अच्छी तरह से आप देखकर लिखें बच्चों। बच्चों एक नज़र इम्पोर्टेंस ऑफ न्यूज़पेपर यानी समाचार पत्र हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है, इस पर भी आपको निबंध लिखने के लिए पूछ सकता है। तो इसे आप अच्छी तरह से सरल ढंग से लिखकर आप अपना प्रैक्टिस को जारी रखिए, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। बस इतना ही गैस आपको करके निबंध दिए, हो सकता है आपको परीक्षा में इन्हीं में से कोई एक तो आ जाए। और इतना करने के बाद और दूसरा एज एसेज भी आप लिख सकते हैं, तो उसे अच्छी तरह से आप प्रैक्टिस कर लें, अदर भी याद कर सकते हैं। बच्चों एक नज़र से आप विलोम शब्द को भी थोड़ा देख लीजिए, क्योंकि विलोम शब्द भी पूछा जा सकता है जो आपके सामने में दिखाई दे रहा है। इसे अच्छी तरह से पढ़ लें, क्योंकि आप ही के पाठ्य पुस्तक से ये क्वेश्चन गैस करके हम बता रहे हैं कि क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है। इसलिए बच्चों आप थोड़ा सा पढ़ लीजिए तो कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन आवे अथवा ना आवे इस पर मत जाइए, थोड़ा सा अपनी प्रैक्टिस कर लीजिए। जो आपको अच्छी तरह से दिखाई दे रहा है इसे याद कर लें। ये आपका ऑपोजिट वर्ड है, विलोम शब्द है, उल्टा शब्द है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चों ये देख रहे हैं आपका क्या है, ट्रांसफॉर्मेशन है कि ट्रांसफॉर्म करना the following sentence into passive voice. तो आप क्वेश्चन को देख लीजिए अच्छी तरह से और देखकर आप थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लीजिए। क्वेश्चन आपके सामने में दिखाई दे रहा है, video को रोकें और समझें और आप प्रैक्टिस कर लें और इसे अच्छी तरह से पुनः फिर मिलाइए कि आपका आंसर सही हो रहा है या गलत हो रहा है। आप देख रहे हैं ये आपके सामने में क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। आइए आपको आंसर भी आपको दिखा देते हैं, अच्छी तरह से देख लीजिए। ये रहा बच्चों आपका आंसर है। आप जो बनाए एक्टिव से पैसिव जो बनाए चेंज किए तो उसका आंसर ये आपके सामने में दिखाई दे रहा है। इसे अच्छी तरह से आप मिला लें, क्या आपका सही हो गया या गलत हो गया, इसे मिलाकर ही आप प्रैक्टिस करें। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बच्चों देख रहे हैं ये आपका डायरेक्ट इनडायरेक्ट में चेंज करने के लिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये पहले क्वेश्चन को आप अच्छी तरह से देख लीजिए, उसके बाद आपको हम आंसर भी दिखाएंगे कि आंसर इसका क्या हो सकता है। अच्छी तरह से देखें, पहले आप क्वेश्चन को देख लीजिए, video को रोकें और आप प्रैक्टिस करें, ये काफ़ी ही महत्वपूर्ण है। आइए बच्चों इसका आंसर आपके साथ शेयर कर रहे हैं, चलिए देखते हैं। ये रहा आपका आंसर, आप देख रहे हैं। अब video को रोकें और आप अपना मिलाएं, क्या आपका ट्रांसफॉर्मेशन सही बना या गलत बना। अच्छी तरह से बच्चों इसे प्रैक्टिस कर लीजिए, परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सेंटेंस।
बच्चों देख रहे हैं आपके पास है fill in the blanks with suitable preposition. Preposition को भरना है तो कैसे भरेंगे इसको देख लीजिए। लिसन योर टीचर, क्या भरेंगे? लिसन टू योर टीचर, तो यहाँ भरेंगे टू। और उसके बाद क्या है कि ही नॉक द डोर, क्या भरेंगे? He knock at the door, at भरिए। द बर्ड इज द ट्री, तो यहाँ क्या भरेंगे? ऑन द ट्री, ट्री पर पक्षियाँ हैं। तो माय फादर कैम बस, तो अब यहाँ क्या भरना है आपको? यहाँ भरना है by, my father come by bus. इसमें देख रहे हैं कि योर ब्रदर कैम, तो इसमें भरेंगे क्या भरना? प्रीपोजिशन भरना है। योर ब्रदर कैम क्या भरेंगे? टू मी, ये भरना है, टू भरना है, यहाँ पर टू भराएगा। आई किल्ड ए बर्ड, खाली जगह है, ए स्मॉल स्टिक, तो इसमें बच्चों क्या भरेंगे? आपको भरना है with, I killed a bird with a small stick. जी में देख रहे हैं डोंट स्टैंड द वॉल, तो यहाँ क्या भरा जाएगा? यहाँ भरेंगे against, A G A I N S T. आइए देखते हैं एच नंबर में क्या है कि you college, your college is my house, your college is my house. तो यहाँ क्या भरेंगे? आपको भरना है, क्या भरना है? प्रीपोजिशन भरना है। तो यहाँ भरेंगे बिसाइड माई हाउस, मेरे घर के बगल में आपका कॉलेज है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, ही रिटर्न होम, खाली जगह है, इन टू वीक्स, यहाँ भरेंगे इन। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लुक द बर्ड, तो यहाँ क्या भरेंगे? At, look at the bird. बच्चों अब देख रहे हैं ट्रांजिटिव वर्ब और इनट्रांजिटिव वर्ब से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आपसे पूछा जाएगा कि ये ट्रांजिटिव वर्ब है या इनट्रांजिटिव वर्ब है। तो इसकी परिभाषा को देख लीजिए कि जिस क्रिया के साथ किसी ऑब्जेक्ट कर्म का प्रयोग किए बिना वाक्य का अर्थ पूरी तरह समझ में आ जाए उसे इंट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं, जो कि उदाहरण आपके सामने में दिखाई दे रहा है। इसे अच्छी तरह से पढ़कर बच्चों समझने का प्रयास करेंगे। कहता है इन वाक्यों में वर्ब क्या है? राइट्स, रीड, प्लेस, लफ्ज जो है ये ऑब्जेक्ट कर्म का प्रयोग नहीं किया गया है और ये वाक्य के अर्थ भी पूरी तरह से समझ में आ जाता है, इसलिए आपका क्या है? इंट्रांजिटिव वर्ब है। तो पहचान क्या है बच्चों, इसको देख लें अच्छी तरह से कि वाक्य में प्रयुक्त वर्ब में क्या या किसको लगाने से यदि उत्तर में कुछ ना मिले तो क्या उसको हम क्या कहेंगे? ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं, जिसको अकर्मक क्रिया के नाम से भी जाना जाता है। आइए अब उसमें देखते हैं कि ट्रांजिटिव वर्ब, इन ट्रांजिटिव वर्ब को हम समझ गए। अब ट्रांजिटिव वर्ब को समझना है, उसी का उल्टा कर दीजिए, आपका ट्रांजिटिव वर्ब होगा। यानी जिस क्रिया के साथ ऑब्जेक्ट कर्म प्रयुक्त हो उसे ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं, सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे आपका उदाहरण भी है कि he writes a book, writes का मतलब हो गया वो पढ़ रहे हैं, तो क्या पढ़ रहे हैं? बुक पढ़ रहे हैं। इसमें क्वेश्चन आ जाता है, Ram reads a letter, Ram लिख रहा है, क्या लिख रहा है? पत्र लिख रहा है। तो अगर ऐसा क्वेश्चन रहे तो हम क्या कहेंगे, ये ट्रांजिटिव वर्ब है, जो कि आपके सामने में इसका डिफिनेशन के साथ भी यहाँ लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं।
इन वाक्यों में वर्ब राइट्स, रीड्स, प्लेज, लव्स के साथ क्रमशः बुक्स, लेटर और हॉकी हैं, तो ये मदर का प्रयोग ऑब्जेक्ट कर्म की तरह हुआ है, अतः ये शब्द क्या है, ट्रांजिटिव वर्ब है। तो इसकी पहचान हम कैसे करेंगे कि वाक्य में प्रयुक्त वर्ब में क्या या किसको लगाने से यदि उत्तर में कोई व्यक्ति या वस्तु प्राप्त हो तो उसे हम क्या कहेंगे, ट्रांजिटिव वर्ब कहेंगे, सकर्मक क्रिया करेंगे कहेंगे। इसे आप अच्छी तरह से याद रख लें। बच्चों ध्यान रहे, आपसे क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि आई प्ले हॉकी, ये आपका प्रेजेंट टेंस में है, तो आपको कहेगा कि फ्यूचर टेंस में इसको चेंज कीजिए, ये भी क्वेश्चन को पूछा जा सकता है। बात को समझिएगा, आपके पास प्रेजेंट टेंस का रहे तो वो आपको कहेगा पास्ट में बनाइए, अगर वो पास्ट में है तो वो कहेगा प्रेजेंट में बनाइए। ये चेंज करने के लिए दे सकता है। इसलिए टेंस चैप्टर को आप अच्छी तरह से पढ़ लें, present tense, past tense, future tense, वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्यकाल, इसके बारह भेद को पढ़ लीजिए और उसको किस तरह से कन्वर्ट करेंगे इसे एक नज़र से आप देख लीजिए। बच्चों एक नज़र से आप ग्रामर में थोड़ा सा परिभाषा को भी याद कर लीजिए। क्वेश्चन को पूछ देगा कि what is sentence, what is noun, what is pronoun, what is verb, what is adverb, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, इस चीज़ को याद रख लीजिएगा। तो क्या कहते हैं कि क्रिया किसे कहते हैं, संज्ञा किसे कहते हैं, वर्ब किसे कहते हैं, शब्द किसे कहते हैं, वाक्य किसे कहते हैं, ये सारी परिभाषा को आपको पूछा जा सकता है। इसे आप अच्छी तरह से इंग्लिश में इसे याद कर लें कि व्हाट इज नाउन, तो उसको परिभाषा का उत्तर क्या होता है, a noun is the name of a person, place और थिंग। ऐसे आप याद रख सकते हैं बच्चों। आइए इसे आप अच्छी तरह से लिख कर आप प्रैक्टिस कर लें। अगर हम पूरा डिफिनेशन के साथ बनाएंगे तो video काफ़ी लंबी हो जाती है, इसलिए बच्चों आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, ये जितने भी डिफिनेशन है, परिभाषा है, आप इसे अच्छी तरह से आप अभी आप याद कर लें। एक टॉपिक यहाँ पर ये रहता है बच्चों, देख रहे हैं अच्छी तरह से, complete the following sentences with a, an और द, यानी यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है ए एन द से ये खाली जगह को भरना है, तो क्या भरेंगे अच्छी तरह से देख लीजिए। Here is orange for you, क्या भरेंगे एन, क्योंकि यह भावेल है तो यहाँ क्या भरेंगे एन भरेंगे। I shall, I shall give you, क्या भरेंगे a one rupees note, a भरेंगे यहाँ पर, बी नंबर में ए भरेंगे। और सी में क्या है, दिस इज यूजफुल वर्क, तो सी में क्या भरेंगे दिस इज ए यूजफुल वर्क, तो सी नंबर में आपको ए भरना है। डी नंबर में है सीता इज ऑनेस्ट गर्ल, तो क्या भरेंगे Sita is an honest girl. अब आप यहाँ कहेंगे कि यहाँ एच आपका कॉन्सोनेंट है तो आपका ये क्या होता है लुप्त हो जाता है और ये आपका वॉवेल होता है, इसलिए आपके पास यहाँ एन ऑनेस्ट होगा, इस चीज़ को याद रखिएगा। ई नंबर में आपका है have you ever read historical novel, तो अब यहाँ ई नंबर में हम क्या भरेंगे, यहाँ आपको भरना है ए, और एफ नंबर देख रहे हैं, Hari is best boy of my class, तो एफ नंबर में क्या भरेंगे, द बेस्ट भरेंगे, यहाँ पर द लिखेंगे। और जी नंबर में देख रहे हैं क्या है कि अर्थ मूव्स राउंड खाली जगह सन है, तो यहाँ क्या भरेंगे, यहाँ आपको द भरना, the earth moves round the sun ये भरेंगे। और एच में देख रहे हैं ऑनेस्ट इज बेस्ट पॉलिसी, तो यहाँ क्या भरेंगे, honest is the best policy. और ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है कि my brother is M A, my brother is M A, क्या भरेंगे, एन एम ए। यदि डिग्री का बात हो तो वहाँ एन का प्रयोग किया जाता है। I read history of India, क्या भरेंगे, द हिस्ट्री, इसमें द का यूज होगा बच्चों। बच्चों आपके पास इस तरह का पैसेज रहेगा और पैसेज के नीचे कुछ क्वेश्चन रहेगा, तो क्वेश्चन को आप पढ़ेंगे, पहले पैसेज को पढ़ेंगे और ये क्वेश्चन जो दिया रहेगा तो इसी से आपको आंसर को लिखना है। ये क्वेश्चन ऐसा आपको दे सकता है, इसे एक नज़र से याद रख लेंगे। यहाँ से कुछ question answer है बच्चों, आपकी पाठ्य पुस्तक से ही ये क्वेश्चन है, तो इसे देखकर अच्छी तरह से video को रोक रोक कर इसे पढ़ने का प्रयास करेंगे। पूरा डिफिनेशन करेंगे तो video काफ़ी लंबी हो जाती है, इसलिए थोड़ा सा देखकर इसे पढ़ें और समझें, ये काफ़ी ही महत्वपूर्ण है। थोड़ा थोड़ा सा देखें कि how did life in the Swat Valley change, तो यहाँ आपका आंसर भी है, क्वेश्चन भी है, सबको देखें बच्चों और अच्छी तरह से पढ़ने का प्रयास कीजिए। ये फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है और नीचे में उसका आंसर भी आपको दिखाई दे रहा है, तो अच्छी तरह से धीरे धीरे से पढ़ें। ये पाँच नंबर का क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है और नीचे में आंसर भी दिखाई दे रहा है और नीचे में सिक्स नंबर का क्वेश्चन दिखाई दे रहा है और उसके बाद आंसर भी दिखाई दे रहा है, तो इसे भी पढ़ लें। आइए और क्वेश्चन को देखते हैं। ये काफ़ी ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये आपका देख रहे हैं सेवन नंबर क्वेश्चन आ चुका है, तो इसे कम से कम आप एक नज़र से देख लें और इसे एक बार अवश्य लिखने का प्रैक्टिस कर लीजिए बच्चों, ये काफ़ी ही महत्वपूर्ण है। अगर बच्चों आपको कहे कि write down the full form of the following, तो इसका फुल फॉर्म आपके पास दिखाई दे रहा है, इसे एक नज़र से भी इसको थोड़ा सा अपने दिमाग में सेट कर लें। ये भी क्वेश्चन को देख रहे हैं बच्चों, क्वेश्चन है, इसे आप ही की पाठ्य पुस्तक से क्वेश्चन लिया गया है, इसे देखकर आप थोड़ा सा पढ़ लें। ये आपका सेवन नंबर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नज़र आ रहा है, इसे एक नज़र से देख लीजिए। और एट नंबर क्वेश्चन आपके सामने में है, नाइन नंबर भी क्वेश्चन सामने में दिखाई दे रहा है, इसे video को रोक रोक कर इसे पढ़ने का प्रयास करें।
बच्चों ये कविता से क्वेश्चन कैसे दिया जाता है, ये आपका स्टेंजा रहेगा पोएम से, और नीचे में क्वेश्चन कुछ दिया रहेगा, ए बी सी तीन क्वेश्चन है, तो इसका आंसर इसी से लिखना है। आपके सामने में देखिए ये आंसर है, इसे अच्छी तरह से एक नज़र से देख लीजिए, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। और इसमें से भी ये क्वेश्चन छिपा हुआ है जो कि आप पोएम के टॉपिक में देखें तो उसी से ये क्वेश्चन है। इसे एक नज़र से आप देख सकते हैं। video को रोक रोक कर इसे पढ़ने का प्रयास करें, video को स्किप ना करें। आइए इसके बाद देखते हैं, ये आपका विलोम शब्द का रहा है, match the word with their antonyms, यानी विलोम शब्द को मिलाना है, जो कि पहले भी आपको हम बता दिए हैं, अच्छी तरह से आप देख लिए होंगे। तो इसे उसका आंसर भी नीचे दिखाई दे रहा है, इसे देखकर आप थोड़ा सा मिलान कर लें तो काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। बच्चों ये देख रहे हैं क्या कर रहा है, fill in the blanks with the present perfect continuous from the verb in bracket. ये क्या कर रहा है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में आपको कन्वर्ट कर देना है। तो इस तरह से क्वेश्चन भी पूछा जाता है। ये देख रहे हैं ये क्वेश्चन आपका है और यहाँ आपके पास आंसर भी दिखाई दे रहा है। इसे अच्छी तरह से एक नज़र से इसको देख सकते हैं। आपके सामने में प्रीपोजिशन दिखाई दे रहा है बच्चों, तो इसे एक नज़र से थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लीजिए। ये प्रीपोजिशन टॉपिक काफ़ी ही महत्वपूर्ण है और यहाँ पर आप देख रहे हैं उसका आंसर भी आपको दिखाई देगा कि आपका सही आंसर हो रहा है या नहीं हो रहा है। आप इसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये रहा बच्चों आपका आंसर, जो कि प्रीपोजिशन जो आप भरेंगे तो इसी सबको लेके फुलफिल करना है। उम्मीद है बच्चों आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। video अगर काफ़ी अच्छा लग रहा हो, आपके लिए उपयोगी हो, तो लाइक अवश्य करेंगे और दोस्तों को भी शेयर करेंगे। आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो subscribe कर सकते हैं और हमारी पढ़ाई को कंटिन्यू आप जारी रख सकते हैं और आप हमसे एडवाइस ले सकते हैं। जहां तक हो सके आप मन लगाकर पढ़ाई करें ताकि परीक्षा में अच्छे अंक को प्राप्त कर सके। अगर आपसे बच्चों पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव यदि चेंज करने के लिए ऐसा आवे तो याद रखेंगे बोल्ड, बोल्डर, बोल्डेस्ट, यानी ई आर जिसमें लगा रहता है बच्चों वो आपका कंपैरेटिव डिग्री होता है, जिसमें ई एस टी होता है बच्चों वो आपका सुपरलेटिव होता है, और जिसमें ई आर और ई एस टी नहीं रहेगा वो आपका पॉजिटिव डिग्री होता है। इसे अच्छी तरह से इसको याद कर लें, जो कि आपके सामने में दिखाई दे रहा है। जैसे पढ़ेंगे deep, deeper, deepest, fast, faster, fastest, ये आपका कंपैरेटिव डिग्री हो गया, ये आपका पॉजिटिव डिग्री हो गया और ये आपका सुपरलेटिव डिग्री हो गया। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। हो सकता है बच्चों की ये पूछ दे क्वेश्चन, इसलिए सोचे आपसे थोड़ा सा ये भी शेयर कर दें तो ये काफ़ी अच्छी होगी।
मेरे video को आप अंत तक देखें बच्चों, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। फिर एक video लेकर हम बहुत जल्द मिलेंगे आपसे, तो उसका नेक्स्ट पार्ट नेक्स्ट video देखना ना भूलें। तब तक मुझे इजाज़त दीजिए नेक्स्ट video बनाने का। मेरे video को आप अंत तक देखें, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Video को पाते ही आप comment अवश्य करेंगे कि ये video आपके लिए कितना यूजफुल रहा।